Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के इस वीडियो में हम 3 October 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आइए आज के Current Affairs का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2023 में किसने जीता है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, हाल ही में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार 2023 के लिए केटालिन कॉरिको और ड्रू विस्मैन को दिया गया है। आंसर ए हो जाएगा। खोज किसकी की और किस देश से बिलोंग करते हैं, हम इसकी भी बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, चिकित्सा के क्षेत्र में हाल ही में नोबेल पुरस्कारों के साथ ही नोबेल पुरस्कारों की घोषणा की शुरुआत कर दी गई है और हाल ही में नोबेल समिति के सचिव थॉमस पर्लमैन ने देखिए कोरोलिस्का संस्थान में चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार की घोषणा की है। 2023 के लिए चिकित्सा का जो नोबेल पुरस्कार है वो हंगरी की केटालिन कॉरिको और यूएसए के ड्रू विस्मैन को संयुक्त रूप से दिया गया है। अब इन दोनों को ही यह जो पुरस्कार है न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधन से संबंधित उनकी खोज के लिए दिया गया है। देखिए, इनकी इसी खोज के कारण कोरोना वायरस के खिलाफ एक टीके को विकसित करने में मदद मिली थी, जिसका नाम है एमआरएनए टीका। ये जो वैक्सीन है, ये जो टीका है फ्रेंड्स, इसे खोजने में इन दोनों का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इनकी इसी उपलब्धि के कारण 2023 में संयुक्त रूप से इन्हें चिकित्सा का नोबेल दिया गया है। लास्ट ईयर 2022 में स्वीडन के संवाते पेबो को चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिन्होंने देखिए विलुप्त होमिनिन और मानव विकास की आनुवंशिकी, जिसे जीनोम कहा जाता है, इससे जुड़ी खोज की थी। तो 2022 में चिकित्सा का नोबेल स्वीडन के संवाते पेबो को दिया गया था और अब केटालिन और ड्रू विस्मैन को संयुक्त रूप से 2023 के चिकित्सा के नोबेल से सम्मानित किया गया है। नोबेल पुरस्कार के बारे में आप सभी जानते हैं कि ये छह अलग-अलग क्षेत्रों में हर साल दिया जाता है, जिसमें physics, chemistry, medicine, economy, literature और पीस शामिल है। सबसे पहली बार इस पुरस्कार की शुरुआत 1901 में की गई थी। तब से लेकर हर साल ये छह अलग-अलग क्षेत्रों में दिया जाता है। हालांकि देखिए, शुरुआत में ये पांच ही क्षेत्रों में दिया जाता था। इकोनॉमी के क्षेत्र में जो नोबेल है वो 1968 में शुरू किया गया था और पहली बार 1969 में प्रदान किया गया था। तो इकोनॉमी के नोबेल को मिलाकर ये छह नोबेल पुरस्कार हर साल प्रदान किए जाते हैं। 2023 में चिकित्सा का नोबेल केटालिन कारिको और ड्रू विस्मैन को दिया गया है। इसमें केटालिन कारिको हंगरी की है और ड्रू विस्मैन यूएसए के साइंटिस्ट हैं।
तो इसीलिए आज हम कंट्री इन न्यूज़ में देखिए हंगरी को डिस्कस कर लेते हैं, जो कि यूरोप का देश है। वैसे हम इसको पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि अभी चिकित्सा का नोबेल दिया गया है कैटालिन कारिको को, तो एक बार फिर से हम हंगरी से रिलेटेड डिटेल को देख लेते हैं। हंगरी की कैपिटल देखिए बुडापेस्ट है। यहाँ की ऑफिशियल करेंसी फोरेंट के नाम से जानी जाती है। कैटलिन नोवाक यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। पड़ोसी देशों की बात करें तो Slovakia, Ukraine, Romania, Serbia, Croatia, Slovenia और ऑस्ट्रिया, ये सभी हंगरी के पड़ोसी देश हैं। हंगरी में वर्तमान में आठ यूनेस्को साइट है, जिसमें बुडापेस्ट और फेट्रो शामिल है। डेन्यूब नदी हंगरी की सबसे लंबी नदी है। केकेस हंगरी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और बाल्टन झील हंगरी की सबसे बड़ी झील है। देखिए 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 का आयोजन हंगरी के ही बुडापेस्ट में किया गया है, जिसमें अमेरिका 12 गोल्ड मेडल के साथ पहले स्थान पर है और इंडिया केवल एक गोल्ड के साथ आठवें स्थान पर है, जिसमें एकमात्र जो गोल्ड है वो भारत के नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में जीता है। तो ये हंगरी से रिलेटेड सारे फैक्ट है, याद रखिएगा, एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब भारत ने किस देश की फुटबॉल टीम को हराकर जीता है? तो देखिए सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप का जो खिताब है वो भारत ने फाइनल में पाकिस्तान की टीम को हराकर जीता है। इस फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल नेपाल के दशरथ रंगशाला स्टेडियम में खेला गया था, जिसके फाइनल में भारत की फुटबॉल टीम ने पाकिस्तान की फुटबॉल टीम को हराकर अंडर 19 दक्षिण एशियाई फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है। यहाँ पर देखिए ज़्यादा डिटेल याद रखने की ज़रूरत नहीं है, केवल इतना याद रख लीजिए कि सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप कहाँ खेली गई, तो ये नेपाल में खेली गई है और फाइनल में इंडिया जीता है किस टीम को हराकर, तो पाकिस्तान की फुटबॉल टीम को हराकर। तो 2023 में सैफ अंडर 19 फुटबॉल चैंपियनशिप 2023 का खिताब भारत की फुटबॉल टीम ने अपने नाम किया है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या Crazy GkTrick एप्लीकेशन से Download कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs पीडीएफ में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए गांधी जयंती 2023 की थीम क्या है। तो 2023 में गांधी जयंती जो कि 2 अक्टूबर को मनाई गई है फ्रेंड्स, एक तारीख एक घंटा एक साथ, ये गांधी जयंती 2023 की थीम है। आंसर डी हो जाएगा। इस साल 2023 में महात्मा गांधी की ये एक छप्पनवीं जयंती है, याद रखिएगा। देखिए, हाल ही में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने 105वें मन की बात कार्यक्रम में महात्मा गांधी की जयंती पर उनको श्रद्धांजलि के रूप में स्वच्छांजलि देने की बात की थी और इसके लिए एक तारीख एक घंटा एक साथ अभियान की शुरुआत की थी। इसीलिए गांधी जयंती 2023 की थीम भी एक तारीख एक घंटा एक साथ है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो पहल है जो कि सेंट्रल के द्वारा शुरू की गई है, ये स्वच्छता पखवाड़ा स्वच्छता ही सेवा 2023 अभियान का भाग है, जिसके तहत 1 अक्टूबर 2023 को देश के सभी लोगों ने एकजुट होकर सार्वजनिक जगहों पर सफाई करके भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी है। तो एक तारीख एक घंटा एक साथ 2023 में महात्मा गांधी की जयंती मतलब 2 अक्टूबर की विशेष थीम है। एशियन गेम्स में पुरुषों के 3000 मीटर स्टेपल चेस में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? देखिए, एशियन गेम्स का आयोजन अभी हाल ही में चीन के हांगझू में किया जा रहा है, जिसमें इंडिया के प्लेयर लगातार कोई ना कोई मेडल जीत रहे हैं अलग अलग इवेंट में। इसी क्रम में देखिए, एशियन गेम्स में पुरुषों के 3000 मीटर स्टेपल चेस में गोल्ड जीतने वाले भारत के पहले खिलाड़ी अविनाश मुकुंद साबले बन गए हैं। भारत के अविनाश मुकुंद साबले ने एशियाई खेलों के 3000 मीटर स्टेपल चेज में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। देखिए फ्रेंड्स, यह भारत का एशियाई खेलों के इतिहास में 3000 मीटर स्टेपल चेस में पहला गोल्ड मेडल है और इसी के साथ 3000 मीटर स्टेपल चेस में अब भारत के टोटल 9 मेडल हो गए हैं, जिनमें से एक गोल्ड, चार सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल है। इसके पहले हम 4000 मीटर स्टीपल चेस में देखिए गोल्ड नहीं लाए थे, तो इस प्रकार ये पहला गोल्ड है जो कि अविनाश मुकुंद साबले ने जीता है। कहाँ के रहने वाले हैं ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये महाराष्ट्र राज्य से संबंधित हैं। सबसे पहली बार देखिए 3000 मीटर स्टीपल चेज में जो मेडल आया था वो उन्नीस सौ इक्यावन में पहले एशियाई खेलों में भारत के अजीत सिंह ने जीता था, जो कि ब्रॉन्ज मेडल था। और पहला जो सिल्वर आया था इन खेलों में वो 1974 में तेहरान एशियाई खेलों में गुरमेज सिंह ने जीता था। और अब पहली बार गोल्ड 3000 मीटर स्टेपल चेज में अविनाश मुकुंद साबले ने जीता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आइए चर्चा में रही खिलाड़ी अदिति अशोक का संबंध किस खेल से है? तो देखिए, अदिति अशोक जो कि हाल ही में सुर्खियों में रही है फ्रेंड्स, ये गोल्फ की महिला खिलाड़ी है भारत की, जो कि देखिए एशियन गेम्स में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला गोल्फर बन गई है। अदिति अशोक ने देखिए एशियन गेम्स 2023 में गोल्फ में सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। इस प्रतियोगिता का जो गोल्ड मेडल है वो थाईलैंड की अर्पिचिया यूबोल ने जीता है और भारत की अदिति अशोक ने एशियन गेम्स 2023 में सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। यहाँ पर यह याद रखिएगा कि अदिति अशोक के मेडल के साथ एशियाई खेल गोल्फ में यह भारत का चौथा व्यक्तिगत पदक है। इसके अलावा देखिए एशियाई खेल 2023 में ही शॉर्ट पुल में भारत के तजिंदर पाल सिंह तूर ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है।
यहाँ पर क्वेश्चन अदिति अशोक से है, तो ये भारत की महिला गोल्फ खिलाड़ी है जो कि एशियाई गेम्स में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला गोल्फर है। हाल ही में किसे भारतीय नौसेना स्टाफ का उप प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में देखिए वाइस एडमिरल तरुण सोबती को भारतीय नौसेना स्टाफ का डिप्टी चीफ नियुक्त किया गया है। आंसर भी हो जाएगा। तरुण सोबती के पहले देखिए वाइस एडमिरल संजय महेंद्रू भारतीय नौसेना स्टाफ के डिप्टी चीफ थे। अब इनके स्थान पर यह पद वाइस एडमिरल तरुण सोबती को दिया गया है। तरुण सोबती को नौसेना में उनके योगदान के लिए भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा 2020 में विशिष्ट सेवा पदक और 2022 में अति विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है और अब इन्हें 2023 में भारतीय नौसेना स्टाफ का डिप्टी चीफ नियुक्त किया गया है। भारतीय नौसेना की बात करें तो ये सेना का एक सामुद्रिक अंग है फ्रेंड्स, जिसके वर्तमान में प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार है। आगे आ जाइए। इसके बाद रॉबर्ट फीको को किस यूरोपीय देश का पीएम बनाया गया है? तो रॉबर्ट फीको हाल ही में यूरोपीय देश स्लोवाकिया के नए पीएम नियुक्त किए गए हैं। देखिए रॉबर्ट फीको स्लोवाकिया के पूर्व पीएम भी रह चुके हैं, जिन्हें हाल ही में स्लोवाकिया का नया पीएम नियुक्त किया गया है। इन्होंने इसके पहले 2006 से 2010 तक और उसके बाद 2012 से 2018 तक स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया है। और अब एक बार फिर से तीसरी बार रॉबर्ट फीको को यूरोपीय देश स्लोवाकिया का पीएम नियुक्त किया गया है। स्लोवाकिया की कैपिटल ब्रेटिस्लावा है। यहाँ पर ऑफिशियली करेंसी यूरो यूज की जाती है और जुजाना कापुतोवा यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। देश का पहला दिव्यांग खेल सेंटर अटल बिहारी वाजपेयी दिव्यांग स्पोर्ट्स सेंटर किस राज्य में स्थित है? तो देश का पहला देखिए दिव्यांग खेल सेंटर, जिसे अटल बिहारी वाजपेयी दिव्यांग खेल सेंटर का नाम दिया गया है, ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर में स्थित है। हाल ही में भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने एमपी के ग्वालियर में इस दिव्यांग स्पोर्ट्स सेंटर का इनॉग्रेशन किया है। इस दिव्यांग स्पोर्ट्स सेंटर को बनाए जाने का मुख्य उद्देश्य देखिए, देश में जितने भी दिव्यांग व्यक्ति हैं उनकी प्रतिभा को बढ़ावा देना और विभिन्न खेलों में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करना है। तो अटल बिहारी वाजपेयी दिव्यांग स्पोर्ट्स सेंटर, जो कि देश का पहला दिव्यांग स्पोर्ट्स सेंटर है, मध्य प्रदेश राज्य के ग्वालियर जिले में निर्मित किया गया है। आगे आ जाइए, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में के एन शांत कुमार को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, जिसे पीटीआई के नाम से जाना जाता है, इसका नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। आंसर ए हो जाएगा। के एन शांत कुमार के पहले अविक कुमार सरकार पीटीआई के चेयरमैन के पद पर थे। अब इनके स्थान पर के एन शांत कुमार को पीटीआई का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है और इनकी नियुक्ति इस पद पर एक साल के लिए की गई है।
इस नियुक्ति के अलावा देखिए प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के वाइस चेयरमैन के रूप में हिंदुस्तान टाइम्स के सीईओ प्रवीण सोमेश्वर नियुक्त किए गए हैं। तो के एन शांत कुमार अब प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के चेयरमैन के पद पर हैं और Praveen Someshwar press trust of India के वाइस चेयरमैन बनाए गए हैं। पीटीआई देखिए भारत की एक प्रमुख समाचार एजेंसी है फ्रेंड्स, जो कि 1947 में पंजीकृत की गई थी आज़ादी के समय और 1949 में इसने देश में कार्य करना शुरू किया था। क्लियर हो जाता है। इसके बाद आज के Current Affairs का सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड जिसे सीबीडीटी के नाम से जाना जाता है, इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? तो central board of direct taxes जिसे सीबीडीटी के नाम से जाना जाता है, इसके वर्तमान में अध्यक्ष नितिन गुप्ता है। अभी सुर्खियों में क्यों हैं? तो देखिए नितिन गुप्ता का हाल ही में सीबीडीटी के अध्यक्ष के रूप में कार्यकाल समाप्त हो गया था, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने अब इनके कार्यकाल में एक साल की वृद्धि की है और अब नितिन गुप्ता 30 जून 2024 तक सीबीडीटी के अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाले हैं। नितिन गुप्ता के बारे में ये याद रखिएगा कि ये 1986 के देखिए आईआरएस अधिकारी हैं, जिन्हें लास्ट ईयर सीबीडीटी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था और ये 30 सितंबर को रिटायर होने वाले थे, लेकिन अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ा दिया है। अब सीबीडीटी की बात करें, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की बात करें, तो इसकी स्थापना देखिए केंद्रीय राजस्व बोर्ड अधिनियम 1963 के तहत की गई थी और ये एक सांविधिक निकाय है। ये संस्था भारत की फाइनेंस मिनिस्ट्री में राजस्व विभाग का एक हिस्सा है, जो कि देश में व्यक्तिगत आयकर, कॉरपोरेट टैक्स आदि जैसे जो मामले हैं उनके निपटान के लिए कार्य करती है। इस संस्था का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में स्थित है। तो सीबीडीटी के वर्तमान में अध्यक्ष नितिन गुप्ता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए हमने 3 October 2023 के सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आ जाइए आज की फैक्ट शीट में हम कल के सेशन की फैक्ट शीट को आगे बढ़ाते हैं और फर्स्ट मेल इन इंडिया को डिस्कस कर लेते हैं। पहला देखिए, बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाले पहले भारतीय शेरपा अंग दोरजी थे। भारत आने वाला पहला चीनी यात्री फाहियान था। मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज हॉकिंग्स था। भारत आने वाले पहले अमेरिकी प्रेसिडेंट ई डी आइजनहावर थे। भारत आने वाले पहले ब्रिटिश पीएम एमसी मिलोन थे और भारत आने वाले पहले रूसी पीएम की बात करें तो ये निकोलाई ए बुल्गारिन थे। पहले भारतीय पायलट 1951 में जेआरडी टाटा बने थे। ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी अभिनव बिंद्रा थे, जिन्होंने शूटिंग में गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। ब्रिटिश संसद की सदस्यता पाने वाले पहले भारतीय दादाभाई नौरोजी थे और भारत में पहला समाचार पत्र शुरू करने वाले व्यक्ति जेम्स ए हिक्की थे।
ओके, अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो करंट अफेयर हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, गणित का प्रतिष्ठित शास्त्र रामानुजन पुरस्कार 2023 रुइक्सियांग झांग को दिया गया है। डॉक्टर दिनेश दास को हाल ही में यूपीएससी का नया सदस्य नियुक्त किया गया है। हिमालयी फिल्मोत्सव के दूसरे संस्करण का आयोजन लद्दाख में किया जा रहा है। पंद्रहवें ताशकंद अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व एल मुरुगन ने किया है। चर्चित हाइकुन पनडुब्बी का संबंध ताइवान से है। साइकी मिशन अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का मिशन है। चर्चित भादवा माता लोक का निर्माण मध्य प्रदेश राज्य में किया जा रहा है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत संकल्प सप्ताह 3 से 9 अक्टूबर तक मनाया जाएगा। लास्ट है एशियन गेम्स 2023 में भारत के रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की टेनिस जोड़ी ने टेनिस मिश्रित युगल टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। तो ये सभी ऐसे करंट अफेयर हैं जिन्हें हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आज के लिए आप सभी के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे है, तिरपनवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ सेशन पहले ही हमने इसे डिस्कस किया है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिजाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।